Meenu Jain ji, आज के विषय पर लौटते हैं। विधायक तय करना चाहिए विधायकों को कि कौन मुख्यमंत्री होगा, या मोदी जी को और शाह को तय करना चाहिए कौन मुख्यमंत्री होगा?
जी संजय जी, देखिए संवैधानिक प्रक्रिया तो यही कहती है कि चुने हुए विधायक अपना नेता तय करते हैं, लेकिन जो पिछले कुछ समय से या अधिकतर पार्टीज में यही रवायत चली आ रही है कि विधायक चुन लिए जाते हैं लेकिन नेता सेंटर से चुन के आता है, हाई कमान चुन के देता है। लेकिन इसमें भाजपा के ऊपर ये, क्योंकि ये सवाल इसलिए पूछा जा रहा है इस वक्त भाजपा से, क्योंकि किसी भी राज्य में अगर इस तरीके की सरकार चुन के आती है और बनती है, उससे पहले ही भाजपा के लोग सवाल उठाना शुरू कर देते हैं। जैसे कि उत्तराखंड में हुआ था कि ये सवाल पूछते हैं कि भाई तुम्हारा दूल्हा कौन है, ये बिना दूल्हे की बारात है, हमारा तो दूल्हा पुष्कर सिंह धामी है, तुम्हारा दूल्हा बताओ कौन है। ये एक राज्य की बात नहीं है, ये हर राज्य में यही सवाल पूछा जाता है कि तुम्हारा दूल्हा कौन है। इवन सेंटर में भी पूछते हैं कि भाई तुम्हारा दूल्हा कौन है। तो ये लोकतांत्रिक, ये जो संसदीय परिक्रिया, जो पद्धति होती है शासन की, उसमें दूल्हा पहले चुना ही नहीं जाता है, वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ सिस्टम में चुना जाता है, अध्यक्षीय प्रणाली में। लेकिन क्योंकि भाजपा हमेशा से पूछती रही है कि तुम्हारा दूल्हा कौन है, तो डेफिनेटली उन्हें दूल्हा डिक्लेयर करना चाहिए था पहले ही। लेकिन इसमें दूल्हा डिक्लेयर करने में देरी क्यों हो रही है? विधायक तो चुन ही नहीं सकते, लेकिन दूल्हा डिक्लेयर करने में देरी इसलिए हो रही है कि इन राज्यों में इन्हें उम्मीद ही नहीं थी कि हम जीत रहे हैं यहाँ पर। अब डिक्लेयर करें तो किसे करें, और जो डिक्लेयर करने वाले जिनको करना ये चाहते थे उनके पक्ष में जन वो विधायक नहीं बैठ रहे हैं। खबर आ रही है कि वसुंधरा राजे के जो विधायक है उनके लिए भी शायद बेंगलोर में रिजॉर्ट बुक कराना पड़े, तो ऐसी खबरें भी आ रही है। कहीं आ रहा है कि सत्तर विधायक पहुँच गए वसुंधरा के निवास पर, कहीं पचास की बात आ रही है, कहीं पचपन की बात आ रही है। वो तो स्थानीय आपके जो नवीन जायसवाल जी है वही बताएँगे, जो ब्यूरो चीफ है, कि एक्चुअल में हो क्या रहा है। लेकिन क्योंकि जो मोदी, ये जो भाजपा सरकार है, जो narendra modi की सरकार है, ये लोग इस वक्त खुद को बेबस महसूस कर रहे हैं। अब क्योंकि आप ये देखिए, मध्य प्रदेश जो है ये एक इस तरीके का इनके सामने सिचुएशन खड़ी हो गई है कि पब्लिक में और इवन गोदी मीडिया में भी ये परसेप्शन है कि शिवराज सिंह चौहान की वजह से जीती है भाजपा, इतनी मेजोरिटी जो सीट आई है, लाडली बहना का चारों तरफ काफी चर्चे हैं कि उसकी वजह से जीती है। और अब ऐसी स्थिति में अगर शिवराज सिंह चौहान को ना बनाए तो मुश्किल, बनाए तो वो मोदी जी से बड़े कंटेंडर हो गए, पांचवी बार के मुख्यमंत्री हो गए वो। तो मोदी जी तो जैसा आपने अभी कहा कि मोदी जी तो काफी सीनियर है, वो मुख्यमंत्री की सीनियरिटी अगर मानी जाए तो वो मोदी जी से पहले मुख्यमंत्री बन चुके थे, लेकिन वो बेचारे इतने दीनहीन भाव, विनम्रता की प्रतिमूर्ति जैसे विनम्रता पर्सोनिफाइड, एक नेता को इतना दीनहीन नहीं पेश करना चाहिए खुद को, ऐसे वो मोदी जी से भीख मांग रहे हो कि मोदी जी ने शायद उनके ऊपर रहम कर दिया हो, कोई ऐसा ऐसा प्रतीत हो रहा है उससे। लेकिन देखिए विधायक जो हैं उन्हीं का अधिकार होता है, लेकिन आप जब भाजपा पार्टी में जो, क्योंकि जो कहने वाला एक ही व्यक्ति है वो है मोदी जी, वो ही डिसाइड करेंगे। तो अब इस टाइम उनके सामने सिचुएशन खड़ी हो गई है तीन राज्यों की, जिसका कि उन्होंने कभी सोचा नहीं था। अब ये देखने वाली बात होगी कि ये तीन राज्य का ये सॉल्यूशन निकाल के कैसे लाते हैं। आप कल्पना करिए कि ये तीन राज्य कांग्रेस के होते और तीन दिन लग जाते इसी तरीके से मुख्यमंत्री चुनने में, तो गोदी मीडिया पे क्या लाइनें चल, चलती कि कांग्रेस के अंदर जूतम पैजार, मुख्यमंत्री डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, बगावत, और चार वहां चले गए और पंद्रह वहां चले गए, तो कुछ इस तरीके का आता। देखिए मैं ये मानती हूँ जिस परिस्थितियों में इनकी जीत हुई है समय लग सकता है, मैं मानती हूँ, क्योंकि अन, जिसको कहते हैं अनएक्सपेक्टेड, सोचा ही नहीं था कि ऐसा हो सकता है, तो उसमें डेफिनेटली, और फिर वहां पे उनकी फंसी हुई है नैया, क्योंकि मोदी जी जिन किस जो रमन सिंह है उनको भी नहीं चाहते हैं क्योंकि उनकी सीनियरिटी बढ़ती है, उनको भी नहीं चाहते हैं, आपके शिवराज सिंह को भी नहीं चाहते हैं, वो भी सीनियरिटी बढ़ती है, वसुंधरा राजे को भी किनारे लगाना चाहते हैं, तो ऐसे में लाएं तो किसे लाएं? तो ये डेफिनेटली उनका डिलेमा समझ में आता है, समय लग जाएगा, लेकिन क्या होता है अगर आप खुद शीशे के घर में रह रहे होते रह रहे हैं तो दूसरे पे पत्थर ना फेंके, दूसरों से ना पूछे सवाल कि तुम्हारा दूल्हा कहाँ है, हमारा दूल्हा।
बिल्कुल ठीक बात।
जी।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं कि कम से कम जब दूसरे से पूछते हो कि तुम्हारे तुम्हारा बारात का दूल्हा कहाँ है, तो खुद भी बता दो भाई कि कौन मुख्यमंत्री। और ये और ये चयन का अधिकार तो विधायकों का है कि विधायक अपनी बैठक करें और वो चुनें। अब जब दिल्ली से कह दिया जाएगा, मोदी जी बता देंगे कि साहब इस व्यक्ति को सीएम बनाना है, तो तो नेचुरली मीटिंग होगी, सब उसमें हाँ में हाँ मिलाएंगे, किसकी हिम्मत है। डॉक्टर सुनील राम, आप भी विधायक रहे हैं, क्या विधायक बेचारे इतने दीनहीन होते हैं कि वो अपना नेता ही नहीं चुन सकते? एक दिल्ली में बैठे हुए नेता चुनेंगे, क्या लगता है आपको लोकतांत्रिक प्रणाली में ठीक है?
देखिए संजय जी, ये पूरा का पूरा मसला है वो जो इस समय राजनीतिक जो एक तंत्र विकसित हो गया है वो हाईली सेंट्रलाइज्ड है। वो सेंट्रलाइज्ड ऐसा है कि खुद मोदी जी को देख लीजिए, मोदी जी को विधायकों ने चुना था क्या? आप भूल ही गए, मेरे ख्याल से बहुत पुरानी बात हो गई तो ज्यादातर लोग भूल गए हैं कि मोदी जी को इसी तरीके से जो है वो बना करके भेज दिया गया था। और बना करके जब भेजा जाता है तो इसलिए भेजा जाता है कि कुछ किसी ना किसी की काट के लिए भेजा जाता है, किसी ना किसी का इलाज करने के लिए भेजा जाता है। मिसाल के तौर पर मैं मध्य प्रदेश से आता हूं तो मध्य प्रदेश के अंदर चुनाव उमा भारती जी के नेतृत्व में जीता गया था और फिर अचानक जो है ये तय किया हाई कमान ने धक्का दिया उमा भारती जी को और शिवराज जी को भेज दिया। बीच में बाबूलाल गौड़ जी का भी नंबर लग गया। मेरा मतलब ये है कि ये तो एक लगातार इसी तरीके से होता रहा है और आपने ये पहली बार नहीं मतलब आपने तो देखा उत्तराखंड के अंदर क्या हुआ था। उत्तराखंड के अंदर तो जो है इन्होंने चार चार पांच पांच सीएम बदलने का काम किया था। तो जैसे लोग कपड़े बदलते हैं ऐसे बदल देते हैं भाई, जब उनको लगता है कि भाई ये जो है आ, मतलब सूट नहीं कर रहा है या जो तिजोरी के अंदर जो है देना पड़ता है मंथली, जैसे एक वसूली होती है ना, तो ये बात भी मतलब अब ये वाली बात खुल करके हो ही जानी चाहिए। और एक दूसरे पे लोग बोलते ही हैं। आप देखिए मोदी जी का भाषण सुनिए आप, वो कहते हैं कि भाई जो है इन्होंने तो एटीएम बना दिया है कर्नाटक को, और जो है राजस्थान इनका एटीएम बना है, कभी कहते हैं छत्तीसगढ़ इनका एटीएम बना है। तो इसमें कहीं कोई शक नहीं है कि सरकार जब होती है तो वो एटीएम का ही काम करती है पार्टी के लिए, और यही होता है और यही भ्रष्टाचार है। और यही इसका मतलब सीधा सा ये है कि भ्रष्टाचार को खुला संरक्षण जो है हाई कमांड के द्वारा दिया जाता है। और इस समय हाई कमांड तो पूरी भारतीय जनता पार्टी तो कहीं पर दिखलाई नहीं पड़ती, केवल और केवल मोदी जी हैं और उनके एक क्लोज असिस्टेंट के तौर पे जैसे अरविंद केजरीवाल जी के साथ में मनीष सिसोदिया रहते हैं। मैं नहीं मानता मनीष सिसोदिया कोई बहुत रोल रहता है, लेकिन वो साथ में उनके रहते रहे हैं, साथ में जेल नहीं गए। लेकिन अब ये बात है तो सीधे सीधे मोदी जी जो है वो तय करने वाले हैं।